आज हम बात करने वाले हैं तीन ऐसी cryptocurrency के बारे में और क्या ये cryptocurrency अगले बुल रन तक करोड़पति बना सकती हैं या नहीं बना सकती हैं। आज इसके बारे में समझना बहुत ज़रूरी है। और ये तीन कॉइन ऐसे कॉइन है जिनमें से एक कॉइन तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग अभी भी खरीद रहे होंगे, क्योंकि पिछले कुछ दिन से हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छे फ्लक्चुएशन वापस आ रहे हैं उस कॉइन में। तो कौन सी है ये crypto और कौन सी है तीनों कॉइन्स जो अगले बुल रन तक क्या पोटेंशियल रखती हैं कि आपके पोर्टफोलियो को करोड़ में बदल दें। तो सबसे पहला जो कॉइन आता है इस लिस्ट के अंदर वो आता है dogecoin, एक ऐसी मीम crypto जो पहले नंबर पे है मार्केट कैप के मामले में। सबसे ज्यादा पैसा अगर मीम crypto का अगर हम किंग देखें, पूरी crypto मार्केट का किंग तो बिटकॉइन है, लेकिन क्रिप्ट, मीम crypto का किंग dogecoin है, क्योंकि dogecoin के अंदर ही सबसे ज्यादा पैसा है, उसके बाद बाकी मीम कॉइन्स आते हैं। तो dogecoin की जहां तक हम बात करते हैं, एक अच्छे फ्लक्चुएशन dogecoin के हमको अगले बुल रन तक देखने को मिल सकते हैं। मे बी वन डॉलर से लेके पाँच डॉलर तक की भी रेंज हो सकती है, ठीक है, नहीं तो वन से थ्री डॉलर की रेंज भी dogecoin हमको दिखा सकता है अगले बुल रन में। और सबसे बड़ा Support एक बिलियनियर का है, इलॉन मस्क का है, आ, और बिल्कुल उनकी फेवरेट cryptocurrency है। जब तक वो साथ खड़े हैं वो कुछ भी कर सकते हैं और कभी भी अचानक कुछ भी यहाँ पे बड़ा ट्वीट dogecoin को लेके आ सकता है। और जैसे जैसे dogecoin में फ्लक्चुएशन आएंगे, क्योंकि जैसी पिक्चर हमको 2020 में दिखाई थी इलॉन मस्क ने, वैसी पिक्चर अगले बुल रन के टाइम पे भी देखने को मिल सकती है। तो dogecoin नो डाउट बहुत अच्छा डिप के अंदर चल रहा है, एक अच्छी फ्लक्चुएशन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं dogecoin से अगले बुल रन के अंदर। सेकंड crypto आती है shiba inu coin, एक ऐसी crypto जो काफी टाइम से सोया हुआ है, एक बड़ा पंप दिखा के सोया है, ठीक है, कोई ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पंप नहीं आया। जितना बड़ा पंप shiba inu ने दिखाया उतना कम टाइम के अंदर कोई भी कॉइन नहीं दिखा पाया, ठीक है, नो डाउट अभी सोया हुआ, लेकिन जब जागेगा तो अच्छे फ्लक्चुएशन दिखाएगा। और अगले बुल रन के लिए इन तीनों कॉइन में से अगर कोई बड़ा फ्लक्चुएशन, कोई ज्यादा पंप दिखा सकता है तो वो shiba inu दिखा सकता है। ये हमारी खुद की रिसर्च है, आप अपनी भी रिसर्च कीजिएगा। shiba inu में भी पोटेंशियल है कि वो आपको करोड़पति बना सके, क्योंकि आज जैसा सिनेरियो है उसके बेस पे हम नहीं बोल सकते कि shiba inu कुछ नहीं करेगा। लास्ट एंड फाइनल crypto आती है pepe coin. अभी मार्केट के अंदर रिसेंटली आया है, Binance के ऊपर आते ही लिस्टिंग हो गई है। और pepe तो था ही, लेकिन pepe टू भी मार्केट के अंदर आ चुका है। pepe टू की बात नहीं करेंगे, pepe coin की बात करेंगे। काफी अच्छा खासा डिप के अंदर गया जब Binance पे ये लिस्ट हुआ, और लिस्ट होने के बाद अब कुछ दिन से फ्लक्चुएशन काफी अच्छे आ रहे हैं। तो pepe की जहां तक बात है, pepe का अभी कंफर्मेशन नहीं है कि वो आपको करोड़पति बनाएगा या नहीं बनाएगा। क्यों? क्योंकि जब कोई कॉइन आता है तो वो काफ़ी टाइम के लिए आराम करता है। जैसे आप shiba inu को देख रहे हो, है ना। अब pepe का मैं ये तो नहीं कह रहा कि फ्लक्चुएशन नहीं आएंगे अगले बुल रन में, आएंगे, फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशंस आ सकते हैं, प्राइस पंप हो सकता है, लेकिन जो एक बड़ा गेन एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो शायद देखने को ना मिले, क्योंकि ऑलरेडी इसने इतना बड़ा गेन दिखाया है पिछले दो महीनों में, और बैक टू बैक किसी भी crypto में बड़े गेन नहीं आते। ये फ्लक्चुएशन जो भी आ रहे हैं ये कहीं ना कहीं चार्ट्स के मुताबिक आ रहे हैं, जैसा चार्ट चलेगा वैसे वैसे फ्लक्चुएशन आएंगे, ठीक है। बड़ा पंप अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो pepe से, तो अभी ऐसा सिनेरियो नहीं है कि pepe फिर से बीस हज़ार परसेंट दिखा दे या चालीस हज़ार परसेंट दिखा दे। अगर फ्यूचर में कोई सिनेरियो चेंज होगा, क्योंकि pepe की टीम भी अभी कुछ कर नहीं रही है, कोई भी अनाउंसमेंट कुछ बड़ा यहाँ पे आ नहीं रहा है pepe को लेके, क्योंकि अगर फ्यूचर में सिनेरियो चेंज होगा तो डेफिनेटली pepe भी एक अच्छी बड़ी crypto बन सकती है। अभी फिलहाल कोई सिनेरियो नहीं है pepe का, ठीक है। तो मैं अभी यही कहूँगा इन तीन crypto में से दो डेफिनेटली कुछ ना कुछ अच्छे फ्लक्चुएशन दिखा सकते हैं, लेकिन pepe का अगर सिनेरियो चेंज होगा तो हम फिर से डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल कोई भी बड़ा पंप एक्सपेक्ट मत कीजिएगा अगले बुल रन में pepe का, ज़्यादा बड़ा मत कीजिएगा, ठीक ठाक आ सकता है, ठीक है। तो I hope इस वीडियो में आप समझ गए होंगे तीन कॉइन क्या कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।